हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Smartengineer पर। मेरा नाम है राधे, मैं आज surveying सब्जेक्ट से related levelling and contouring chapter के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि ऐसे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आप इंजीनियरिंग फील्ड से और भी अपडेट लेना चाहते हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम जानेंगे कि Levelling and contouring चैप्टर के ऊपर आते हुए कुछ बेसिक डेफिनेशंस, जी हाँ, जिनकी मदद से हम आसानी पूर्वक कोई भी एग्जाम में, ये हमारे कॉलेज लेवल पर एग्जाम होता है उसमें तो है ही, साथ में जो हमारा कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है उसके लेवल पर भी ये सारे डेफिनेशंस पूछी जाती हैं। जी हाँ, कि ये इसकी मदद से हम सात से आठ मार्क्स आसानी पूर्वक गेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या कुछ डेफिनेशन है मैं पहले ऊपर से आपको समझा दूं। जी हाँ, और इससे पहले मैं बता दूं कि आप हमारे इस वीडियो पर नए हो तो हमने Levelling चैप्टर के ऊपर, जी हाँ, उसका इंट्रोडक्शन वीडियो डाल रखा है, आप उसको आसानी पूर्वक देखिए जिससे आपको समझ में आएगा। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं लेवल लाइन क्या होता है और लेवल सरफेस किसे कहा जाता है, साथ ही साथ Horizontal लाइन क्या होता है और Horizontal plane क्या होता है वो भी आज समझेंगे। और फ्रेंड्स, हम जानेंगे कि प्लम्बअप लाइन किसे कहते हैं, फिर इसके बाद जानेंगे फ्रेंड्स कि Datum surface किसे क्या कहा जाता है, और साथ ही साथ हम जानेंगे कि वर्टिकल एंगल क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इन सभी को हम अच्छी तरह से जानने वाले हैं आज। तो आज की वीडियो को आप स्किप ना कीजिए, आप अंत तक देखिएगा जिससे आपको समझ में आए। तो फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं हमारा पहला लेवल सरफेस। जी हाँ फ्रेंड्स, लेवल सरफेस क्या होता है मैं इसकी डेफिनेशन के माध्यम से आपको क्लियर करना चाहूंगा कि any surface parallel to the main spherical surface of the earth is called level surface. जी हाँ फ्रेंड्स, हमारा लेवल सरफेस एक ऐसा सरफेस है जो पृथ्वी की स्फेरिकल सरफेस, जी हाँ, जो हमारा केंद्र के ऊपर आया होता है पहला, जी हाँ, सेंटर ऑफ अर्थ है हमारा, मतलब हमारी पृथ्वी बहुत सारे लेयर की बनी होती है तो आपको पता ही है। तो फ्रेंड्स, उसकी सेंटर के ऊपर जो हमारा लेयर आता है उसे हम पृथ्वी का मेन स्फेरिकल सरफेस कहते हैं, जी हाँ, लेयर कहते हैं। और फ्रेंड्स, इसके ऊपर जो डिफरेंट डिफरेंट लेयर आए हुए होते हैं, लेवल आए हुए होते हैं, तो उसी को कहते हैं हम अपना लेवल ऑफ सरफेस। तो फ्रेंड्स, इसका क्या कहता है, क्या कहता है कि it is a curved surface. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा सरफेस रहता है यह कर्व्ड रहता है। और फ्रेंड्स, जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हो यह हमारा कर्व्ड सरफेस है। और फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, आगे हमारा क्या आता है, लेवल लाइन। जी हाँ फ्रेंड्स, लेवल लाइन की मैं बात करूं, मतलब जो हमारा लेवल सरफेस है उसके ऊपर जो हमारी लाइन आती है उसी को कहते हैं हम लेवल लाइन। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो है लेवल सरफेस है, जी हाँ, ये पूरा हमारा ये वाला भाग हमारा लेवल सरफेस है, तो इसके ऊपर जो हमारी लाइन आएगी उसी को कहते हैं हम लेवल लाइन। तो फ्रेंड्स, आगे का कहता है यह, इसकी डेफिनेशन भी देख लेते हैं। इसका डेफिनेशन क्या कहता है कि any line being on a level surface is called level line. जी हाँ फ्रेंड्स, हमारे लेवल लाइन किसे कहते हैं कि जो हमारे लेवल सरफेस उसके ऊपर जो लाइन आती है उसी को हम कहते हैं लेवल सरफेस। तो फ्रेंड्स, आगे क्या कहता है कि it is a curved line. जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी कर्व्ड लाइन लेती है क्योंकि उसकी सरफेस पर बनेगी तो एक कर्व में ही जाएगी। तो फ्रेंड्स, आगे का आता है कि it is normal to the plumb line at all the points. जी हाँ फ्रेंड्स, ये हमारी नॉर्मल लाइन यानी नॉर्मल हमारी जो प्लम्ब लाइन रहती है, जाहिर सी बात है हमारी ये भी हमारा ये हमारा कौन सा है, लेवल सरफेस है, इसी के ऊपर जो हमारी आती है वही होती है हमारे लेवल लाइन, और इसी के ही परपेंडिकुलर जा रहा है, मतलब नॉर्मल यानी कहते हैं परपेंडिकुलर। तो फ्रेंड्स नॉर्मली जो हमारी लाइन जा रही है वो हमारी प्लम्ब लाइन रहती है। तो फ्रेंड्स वही यहाँ पर कहा है कि it is normal to the plumb line at all the points. जी हाँ, हमारी ऑल पॉइंट्स जहां से भी हम लें हमारी यह प्लम्ब लाइन के नॉर्मल रहता है। जैसे यहाँ से भी लिया है तो इसके भी यहाँ पर नॉर्मली है परपेंडिकुलर। तो फ्रेंड्स कुछ इसी तरह से आगे कौन सी डेफिनेशन आती है हमारी Horizontal plane. जी हाँ फ्रेंड्स, Horizontal plane किसे कहते हैं, इसका डेफिनेशन क्या कहता है कि any plane tangential to the level surface. जी हाँ फ्रेंड्स, टेंजेंशियल मतलब स्पर्श करता हुआ भाग। यहाँ पर आप देख सकते हो, जी हाँ, ये हमारा लेवल सरफेस और इसको ही टच करता हुआ यानी स्पर्श करता हुआ भाग जो हमारा प्लेन जाता है उसी को ही कहते हैं हम Horizontal plane. और फ्रेंड्स इसी के ऊपर जो हमारी लाइन आती है उसी को कहते हैं हम हॉरिजॉन्टल लाइन। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दूसरा भी प्लेन लिया है। और फ्रेंड्स एक बात बता दूं कि जो हमारा यह कुछ डैश डैश भाग दिख रहा है ये हमारा ग्राउंड लेवल है। आपके दिमाग में कंफ्यूजन उत्पन्न हो रहा होगा कि ये सारे लेयर है तो इसके लेयर के अंदर से कैसे जा सकता है हमारा पृथ्वी सरफेस। तो फ्रेंड्स जो हमारा अर्थ सरफेस है वह हमारा कभी-कभी जी हाँ ऊपर नीचे रहता है। किस तरह से कि फ्रेंड्स मान लेते हैं कि हमारा हिली एरिया है और फ्रेंड्स हम कुछ दूर तक जाते हैं तो ये हमारा कोई सी लेवल आया, मतलब जैसे कि समुद्री एरिया आया तो हमारा नीचे भी हो सकता है, डिप्रेशन में भी जा सकता है। और फ्रेंड्स कभी-कभी खाड़ी आती है, पौंड आते हैं, जैसे कि लाइक जंगल एरिया, तो हर जगह हमारा लेवल जो है पृथ्वी का वह चेंज रहता है। जी हाँ, हर बार हमारा चेंज होते जाता है, कभी हाई लेवल पे जाता है, कभी लो लेवल पर जाता है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पर ऊपर नीचे बताया है, तो उसी को यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने क्या कहा कि जब हम पृथ्वी की कोई भी लेयर के साथ जो लाइन हम लेकर के जाएंगे सीधा, जी हाँ, स्पर्श करता हुआ, तो फ्रेंड्स उसी को कहेंगे Horizontal plane. और फ्रेंड्स उसके ऊपर ही जो लाइन रहती है उसी को कहते हैं हम हॉरिजॉन्टल लाइन। और फ्रेंड्स आगे देखते हैं इसके अंदर Horizontal plane के ऊपर क्या कहता है कि it is perpendicular to the plumb line. जी हाँ, हमारे परपेंडिकुलर होता है किसके, प्लम्ब लाइन के। जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हो हम यहाँ से प्लम्ब लाइन लेकर के जा रहे हैं दोनों साइड से, तो फ्रेंड्स ये परपेंडिकुलर है। जी हाँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स हॉरिजॉन्टल लाइन भी मैंने बताया कि Horizontal plane के ऊपर जो लाइन आएगी उसी को कहेंगे हम हॉरिजॉन्टल लाइन। डेफिनेशन एक बार देख सकते हो कि any line laying on a horizontal plane is known as horizontal line. Friends आगे कहता है कि it is straight and tangential to the level line, it is also perpendicular to the plumb line. जी हाँ, ये हमारी स्ट्रेट रहती है और टेंजेंशियल रहती है किसके, लेवल लाइन के, और परपेंडिकुलर किसके रहती है, प्लम्ब लाइन के। तो फ्रेंड्स वही बात हुआ कि जिस तरह से हमारा लेवल प्लेन रहेगा, सॉरी Horizontal plane रहेगा, तो उसी तरह से हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन भी रहेगा, मतलब टेंजेंशियल स्पर्श करता हुआ। और फ्रेंड्स प्लम्ब लाइन के क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा। तो फ्रेंड्स आगे क्या आता है हमारा Vertical plane. जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ, Vertical plane क्या होता है, जो हमारा Horizontal plane है उसी के ही परपेंडिकुलर में जो हमारा प्लेन आएगा उसी को कहेंगे Vertical plane. तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसकी डेफिनेशन भी यही कहते हैं कि it is a plane perpendicular to the horizontal plane. और फ्रेंड्स आगे क्या कह रहा है कि plumb line lies in the vertical plane. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा प्लम्ब लाइन रहता है, जी हाँ, क्योंकि हमारा Horizontal plane और इसी के परपेंडिकुलर में आ रहा है, तो फ्रेंड्स यही हमारा जो है Vertical plane होता है। तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं।
आगे क्या है हमारा कि वर्टिकल लाइन। हाँ फ्रेंड्स, वर्टिकल लाइन क्या होता है कि any line normal to level surface is called vertical line. जी हाँ friends, normal to level surface यानी जो सरफेस, सरफेस लेवल रहता है हमारा लेवल सरफेस, उससे जो लाइन, लाइन नॉर्मल होकर के जाती हो उसी को कहते हैं फ्रेंड्स हम यहाँ पर वर्टिकल लाइन। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा लेवल सरफेस और यहाँ से हमारी नॉर्मल लाइन जा रही है प्लम्बअप लाइन, इसी को कहेंगे हम कौन सी लाइन, वर्टिकल लाइन। जी हाँ, और दूसरा डेफिनेशन शॉर्ट में लिखना चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं कि हमारा जो vertical plane है और उसके ऊपर जो हमारी लाइन आती है उसे भी हम कह सकते हैं वर्टिकल लाइन। तो फ्रेंड्स आगे क्या आता है हमारा plumb line is a vertical line. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा प्लम्ब लाइन है उसी को हम कहेंगे वर्टिकल लाइन। जी हाँ, और फ्रेंड्स आगे क्या आएगा हमारा Datum surface और डेटम। जी हाँ फ्रेंड्स, Datum surface और डेटम क्या होता है इसकी डेफिनेशन भी देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या कहता है कि it is an imaginary level surface with respect to which the level of point are measured of reference. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हम रेफरेंस पॉइंट्स की मदद से, मतलब यहाँ पर कह रहा है कि respect to which is the level. जी हाँ, हमारा जो लेवल रहता है पृथ्वी का मेन सेंटर ऑफ अर्थ, जी हाँ ये हमारा जो सेंटर ऑफ अर्थ है पृथ्वी का, इसकी रेफरेंस में कोई हम एक लाइन, जी हाँ मान के चलते हैं हम यहाँ से गए और ऊपर यहाँ पर इस लेवल को हमने Datum surface माना, मतलब हमारी पृथ्वी की एक ऐसी सतह जहां पर हम कंसीडर करें हर जगह हमारा लेवल इक्वल हो। जी हाँ, उसी को कहते हैं हम डेटम लाइन यानी Datum surface. फ्रेंड्स आगे क्या आएगा हमारा, जी हाँ फ्रेंड्स, इसके बाद आगे क्या कहता है कि in India survey of India has adopted main sea level at Chennai has the datum surface. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा मेन सी लेवल चेन्नई का है, जी हाँ सी, ले, सी लेवल क्यों लिया जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स जो सी लेवल रहता है उसका सरफेस हमेशा हर जगह का इक्वल माना जाता है। तो फ्रेंड्स एक रेफरेंस पॉइंट जो हमारा मेन सी लेवल चेन्नई का है उसको लेकर के चलते हैं कि उसका डेटम लाइन जो रहता है Datum surface वो हमारा सेम रहता है। तो फ्रेंड्स आगे का आता है हमारा वर्टिकल एंगल। जी हाँ फ्रेंड्स, वर्टिकल एंगल क्या कह रहा है कि the angle between two intersecting line in a vertical plane is called vertical plane. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारे वर्टिकल में आई हुई रहती है दो लाइन, जी हाँ यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो हमारी जो लाइन है वो हमारी Horizontal लाइन है, तो ये लाइन जा रही है और एक फ्रेंड्स यहाँ पर लाइन है ये जा रही है, और इसके बीच में जो हमारा एंगल बन रहा है इसको कहते हैं हम vertical plane. जी हाँ, वर्टिकल एंगल। तो फ्रेंड्स हमारा वर्टिकल एंगल का और आगे क्या आता है मैं आपको बता दूं। फ्रेंड्स आगे क्या कह रहा है कि generally one of the line horizontal. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा लाइन इंटरसेक्ट करेगा वो हमारा जनरली तौर पर वह Horizontal लाइन होगा। तो फ्रेंड्स आगे क्या कह रहा है कि if angle is measured above the horizontal line it is called angle of elevation. जी हाँ फ्रेंड्स, अगर हम Horizontal लाइन के ऊपर यानी एबव में हम एंगल लेंगे तो उसे कहेंगे हम एलिवेशन एंगल, और फ्रेंड्स जो हम इसके नीचे लेंगे उसे कहेंगे हम डिप्रेशन एंगल। जी हाँ, और फ्रेंड्स आगे क्या आता है हमारा Reduced level. जी हाँ फ्रेंड्स, Reduced level क्या होता है मैं आपको बता दूं कि the vertical distance of a point above और below the datum is known as reduce level और elevation. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर एक Datum surface लिया है। जी हाँ, जो मैंने बताया आपको, जो हमारी चेन्नई की मेन सी लेवल रहती है, मतलब एक Datum surface हम कंसीडर करते हैं। और फ्रेंड्स इसके ऊपर इसके नीचे जो आता है हमारा सरफेस, जी हाँ, उसी को कह रहा है कि the vertical distance of a point above और बिलो द Datum surface. जी हाँ, हमारे जो Datum surface के ऊपर नीचे जो हमारा डिस्टेंस आता है उसी को कहते हैं हम Reduced level. जी हाँ, और फ्रेंड्स आएगा कह रहा है कि if the point is above the datum surface elevation is taken positive. जी हमारा जो हमारा ऊपर रहेगा उसे लेंगे हम पॉजिटिव और जो हमारा नीचे रहेगा फ्रेंड्स उसे लेंगे हम नेगेटिव। जी हाँ, और फ्रेंड्स आगे क्या आता है हमारा Banch mark. Banch mark किसे कहते हैं मैं आपको बता दूं कि it is a fixed reference points of known as elevation. They are four type of benchmark as explain below. जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बिलो लिख दिया है क्योंकि फ्रेंड्स मैं जहां से लिख रहा था, जी हाँ, मैंने जहां से इसको उठाया उसके नीचे ही सारा एक्सप्लेन किया था, तो इसलिए उसके नीचे लिखा था बिलो मैंने, लेकिन मैंने यहाँ पर पीछे यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है Banch mark में आपको समझा दूं कि जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या लिखा है, it is a fixed reference. जी हाँ, एक ऐसा हम फिक्स्ड रेफरेंस पॉइंट लेते हैं कि जिसकी मदद से हमें वहां का एलिवेशन पता चलता है। जैसे कि मान के चलते हैं कि मैं अभी जहां पर पढ़ा रहा हूं उसका फर्स्ट फ्लोर का एलिवेशन यहाँ पर मैं कहूं कि उसका 250 है। जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब 250 मीटर लिया हुआ है। जी हाँ, ये जो हमारा फिक्स किया है, मतलब मैंने इसका एक रेफरेंस लिया है कि अब मैं इस ग्राउंड फ्लोर यानी जिस फर्स्ट फ्लोर पर हूं इसके बाद मैं इसके ऊपर जो लूंगा ये मेरा 250 के ऊपर बनेगा। मतलब मेरा जो मेन सी लेवल है, जी हाँ, मतलब मेरा जो Reduced level है, मैंने उससे कंसीडर करके मेरा जो Banch mark मैंने ले लिया उसको मैं कहूंगा कि मेरा, मेरा यहाँ पर जो ग्राउंड फ्लोर या फिर मैंने जो मेरा फर्स्ट फ्लोर बनाया है वो मेरा 250 पर है। जी हाँ, तो उसको कहेंगे मेरा Banch mark, जो मेरा एक फिक्स पॉइंट मुझे मिल जाए। जी हाँ, तो फ्रेंड्स इस तरह से ये सारी डेफिनेशन का आप यूज करके पेपर में आसानी पूर्वक अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हो। और फ्रेंड्स जो मैंने Banch mark के पीछे दिखाया था, जी हाँ, ये Banch mark के पीछे जो हमारे कितने प्रकार के Banch mark होते हैं, फोर, जी हाँ, यहाँ पर फोर टाइप बोला था, तो फोर टाइप ऑफ Banch mark मैं आपको अच्छी तरह से आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि हमारे वीडियो बहुत ही लंबी बनते जा रही है, जिससे आपको यह वीडियो बोरिंग ना लगे, जिससे मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में उन सारी चीजों को एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आप नेक्स्ट वीडियो को जरूर अटेंड कीजिए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के रिलेटेड अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन निकल करके आता है तो आप मुझे जरूर कमेंट कर सकते हो। साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और आज का वीडियो आपने देखा इसके लिए thank you so much for watching my video. तो friends bye bye, take care and good bye.